इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि आप अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट का बैककप कैसे ले सकते हैं और उस जो बैककप की फाइल बनेगी उसको कैसे डाउनलोड कर सकते हैं देखें दोस्तो बैककप लेना इसलिए जरूरी है माली जे आप कोई वेबसाइट है अपनी जिस पर आप काम कर रहे हैं और आप से जाने और जाने में कोई गलती हो जाती है तो अगर आपके पास बैककप रहेगा तो आप उस बैककप की मदद से जो पुराना वर्जन है और इसी हम समझने वालें की बहुत ही इजी वे में बिना किसी कोडिंग के बिना किसी टेकनिकल नॉलिज के आप अपनी वर्डप्रस का कैसे बैककप ले सकते हैं वेबसाइट का और उसको कैसे यूज कर सकते हैं दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप में चैन पर क्लिक करना है एड डियो पर यहाँ पर हम एक छोटा सा प्लगिन इंस्टॉल करेंगे जिसकी मदद से आप अपनी वेबसाइट का जो बैकप है वो क्रिएट कर पाएंगे वो भी फ्री आफ कॉस्ट तो यहाँ पर आपको सर्च करना है यहाँ पर आपको सर्च करना है ड को activate कर लेते हैं तो यह plugin हमारी help करेगा पूरी की पूरी website का backup लेनी के लिए जितनी भी files है database है सब कुछ यह एक ही plugin कर देगा तो install करने के बाद आप left side में देखेंगे तो all-in-one WP migration का option आपको मिलेगा इस पर आपको click करना है और export पर आपको click करना है क्योंकि यहां पर हम सीख रहेंगी backup कैसे create किया जाए तो उस पर आपको export की जरूद पड़ेगी यहां पर आपको export टूपर click करना है और file वाला जो option है उसको select करना है जैसे आप करेंगे तो इस तरह का एक pop-up आपके सामने आएगा जहां पर आपकी जितनी भी files है database है images है जो भी आपकी files है आपकी website में उन सब का जो एक backup है वो create हो रहा है यहां पर आप दिख सकते है 55% complete हो गया है तो total आपके पास जो भी click करूंगा तो left side में आप दिखेंगे कि आप डाउनलोडिंग जो है वो शुरू हो गई है यह जो file है यह मेरी पूरी website का एक backup है जिसको मैं use कर सकता हूँ या तो अपनी website का restore करने के लिए या फिर अगर मुझे किसी और hosting provider पर move करनी है अपनी website को तो उसके लिए भी मैं इसको use कर सकता हूँ तो एक बार इसको download होने देते हैं वीडियो को थोड़ा fast forward करते हैं और जब यह download हो जाएगी तो मैं दिखाऊंगा कि कैसे आप वापस इसको use करके जो website का restoration process है या फिर uploading process है वो कैसे कर सकते हैं तो यहां पर finally जो हमारी file है वो download हो गई है कुछ इस तरह से एक चीज़ में आपको और दिखाना चाहूंगा यहां पर इस plugin में आपको एक option मिलता है जो है restore का option दिखा रहा है और delete का option दिखा रहा है यानि जो backup आपने file download की है वो same file एक copy आपके server पे इंस्टॉल हो गई है अब यहां से आप इसको download भी कर सकते हैं लेकिन अगर restore करना चाहेंगे तो यह paid version है free version में available नहीं है तो आपको करना क्या होगा restore करने के लिए आपको यह file जो है website का उसको delete कर देता हों, completely पूरी तरह से delete कर देता हों और फिर उसको वापस restore करने के लिए हमारा जो backup है उसको हम restore करेंगे तो यहांसे दोन about के जो page है Bubu कर देता हूं और trash में move करने के बाद इनको permanently delete कर देते हैं तो यह trash में move होचुके हैं,trash में चलता हैं,укर यहांसे जो दोनो about us के pages है वो वापस आ गए तो जो दोनो about us पेज हमने डिलीट की है उनको restore करने के लिए हम करेंगे क्या हम वापस आएंगे plugin पर और इस बार क्लिक करेंगे import पर यह जो backup की file हमने download किये इसको वापस upload कर देंगे तो जो दोनो जो about us के page है वो हमारे पास वापस आ जा हूँ तो guys यहाँ पर यह जो upload है import है वो काफी तीजी से पूरा हो गया है 100% भी हो गया है 100% होने के बाद एक option आपके सामने आएगा जिसके अंदर आपको proceed पर click करना रहेगा एक बार यह 100% पूरी तरह से upload हो जाए then उसके बाद आपके सामने एक option आएगा uploading जो है वो guys depend करे within 15 to 20 seconds पे हमारे जो upload हो पूरा हो गया क्योंकि speed भी अच्छी है और file size उसकी भी size बहुत जादा नहीं है 114 MB, 118 MB के असपास ही हमारी file size है तो यहाँ पर यह 100% पूरी तरह से import कर रहा है थोड़ी दिर wait कीजिए जल्दी बाजी नहीं करनी है आपको एक चीज और देखनी है क आपकी hosting provider ने कोई limit तो set नहीं कर रखी है अगर मालीजे आपके file 118 MB की है लेकिन maximum जो file upload limit size है अगर वो 100 MB set है आपके hosting provider पर तो आपको उसको बढ़ाना पड़ेगा तब जाकर आप उसको upload कर पाएंगे तो यहाँ पर यह upload हो चुका है और upload होने के बाद एक इस तरह के आपक करना है basically और जैसे आप उसपर क्लिक करेंगे तो जो भी आपका backup है files है अब वो overwrite कर रही है existing files को यानि जित्ती भी चीज़ें है वो यहाँ से वापस उसी वर्जन में चली जाएंगी जिस वर्जन में आपने download किया था तो यहाँ पर ही restore कर रहा है सारी को restore done हो गया import done हो गय तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो दोनों about us वाले page थे वो हमने delete किये थे लेकिन क्योंकि backup उससे पहले ले लिया था तो यहाँ पर वो pages आ जाएंगे तो pages पर हम क्लिक करते हैं all pages पर चलते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर about or about us दोनों page as it is restore हो गया है इसका मतलब है क इस तरह से आप अपनी website का backup ले सकते हैं उसको restore कर सकते हैं या फिसी और website पर होस्टिंग पर आपको migrate करना है तो वह भी कर सकते हैं दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही मिलता हूं आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए take care thank you so much have a nice day झाल झाल झाल